अश्वदाई गोदाई धनदाई महादने धन्न में जुश्टान देवी सरकामा सिदेही में है परत्वमन शैले पुत्री दुत्तेंबर मजारणी तित्यम कुछ मारती चुत्रकम पंचमाम सकंदमाथी ती खस्टम कार्णात्री महागावरणी चाश्टमाम नवबम सिदिदात्री नवदर्गा परकितिताहा नौदेवियों में से कालडात्री का माता का नाम आता है आज बीर बार दस तरीक सब्तमीती थी धनुराशी का चंदर्मा जैसे कल हमने कब आपको बताया था कि गुद्भार को धनुराशी का चंदर्मा है इसी तरीके सुर्य ओदे का बड़ा ही प्रभाव होता है कि कौन सी राशी में कौन से योग में कौन से बल में हुआ है हमारे पंचांग में पांच चीजे हम लेते हैं दिनमान लेते हैं योग लेते हैं करन लेते हैं तिथी लेते हैं और पांचमी चीज है उसके परविष्टे जा पक्ष दोनों में से कोई पांचीजों का हमारा योग पंचांग कहता है पांचीजों के समलिंद को पंचांग कहते हैं तो आज जो है वो कारात्री की पूजा होगी जा करके सब्तमीति थी है बड़ा ही महत्व है लबरात्रों में माता का जिन लोगों ने साथ दिन ब्रत रखा है खंड जोती जगी हुई है साइंकाल में जिन्होंए दरूगा सफिती का पाठ किया है यह अबरत रखा है आज साइंकाल में सुर्य अस्त के बात आज अपने अपने घरों में there ना इरचना कर गेव काउट रात्र कि माता की पूजा करने से ब्यक्ति को हर जगा बीजे ही बीजे ही बीजे प्रापत होती है किसी प्रकार का कोई भी कवी भी संकट नहीं आता है धानराशी का जे चंद्रमा होने से और भ्रस्पती बार होने से ब्यक्ति को जी चाहिए कि पीला बस्तर धारन करे माता की पूजा करते हैं कुछ लोग नौकली पेशे सुभा शाम कर लेते हैं कोई लोग कुछ काफी सारे लोग हम लोग भी कहीं कई जगा घर में पाठ की पूजा राधनार्चना करते हैं साथ दिन की खेतरी बीजी हुई है अब बार साक शोटा सा मंदब बनाया और जैसे जजमान का हुकु मारजन किया जाता है अगले कल शुकरवार को माता जी की पूजा राधना होगी और कुछ लोग करने पूजी अश्टमी को करते हैं कुछ नौमे को करते हैं धनराशी का चंदर्मा होने से आपको पीली बस्तू का भोग लगाएं पीली बस्तू करें जदी संभव हो सके तो शक्र का भोग लगाएं माता को बहुत है वैसे तो की भी चीज दीजी माता स्विकार करेगी अन के बिना कोई विवस्त दे आज साथ दिन जा आठ दिन आपको पबास रखते हैं आठ में दिन जा नौमे दिन आपको पबास को खोलते हैं लेकिन आज जो हमन है कारडात्री क विशेश करके साइंकाल में आगर यह संभब हो सके कि वही ख़ैर की समिदा हो आमकी समिदा हो आज कठी करके जितनी जितनी हो सकती है जा नब ग्रह के समदा कठी कर लो कुशाका कर लो केतू के उपाई के लिए जा राहू के उपाई के लिए आज का किया हुआ उपाई बिलकुल कारगर होगा और सिद्ध होगा है जिसको इंद ग्रहों की दशा है जा अंतरदशा है जा कि जोएइंट पहल रहते हैं जा एक मंतर्व में 700 मंत्रों में से कोई मातर शेह बीचसे में चलाएं एक मंतर दूर्डर संपटाइब्ट बोलते हैं दुर्गा संपट का हवन होता है जो जो जैसा जैसा आपके पास उनकी सेवा कर सकते हैं जैसे राधना अर्चना कर सकते हैं उन्हें करिये और देवियों का अशीरबाद लीजिए हमारा शीरबाद जो देवियों का है वो कभी भी बड़ों का शीरबाद बच्चे का शीरबाद माभविती का शीरबाद जो पूजा राधना अर्चना करता है वो शीरबाद इसे मिलता है वो कभी भी कहीं भी खाली नहीं जाता है जैमारा अपना स्वयम का अनुभव है जाकर जय माता के, जय माता के, जय माता के